हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं अपनी physical pharmaceutics की Unit-5 है हमारी, ये लास्ट यूनिट है pH buffer and isotonic solution. तो Unit-4 तक हम ऑलरेडी सारा कुछ Cover कर चुके हैं। I hope आप लोगों को सारा कुछ समझ आ भी गया होगा। अगर फ्रेंड्स कोई भी डाउट या कुछ भी हो आप कमेंट करके हमको बोल सकते हैं, और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ वेबसाइट है, वहाँ पे आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे। ओके फ्रेंड्स, और इससे पहले की वीडियोस देखनी हो तो चैनल के अंदर जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ आपको सब्जेक्ट वाइज और सिलेबस वाइज सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी। चलिए आज का हमारा टॉपिक हम समझते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे जो हमारा pH buffer isotonic solution है, इसमें हम पीएच के बारे में पढ़ेंगे। तो हमारा टॉपिक है sorensen's pH scale, और फिर हमारा है pH determination. ठीक है, इसके हमारे दो तरीके, electrometric method है और एक हमारा colorimetric method है। तो इन दोनों को हम आज अच्छे से समझने वाले हैं। तो सबसे पहले समझते हैं हम पीएच क्या होता है। तो ये वर्ड हमारा सुना हुआ है, हम बहुत जगह यूज भी कर चुके हैं, आप लोगों ने भी किया होगा। जो हमारी लैब वगैरह होती है उनमें हम पीएच का यूज़ करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि पीएच की हेल्प से हम पता लगाते हैं कि कोई भी जो हमारा सॉल्यूशन है वो एसिडिक है कि बेसिक है, और ये भी हम उससे पता लगाते हैं कि कितना ज़्यादा एसिडिक है, मतलब स्ट्रॉन्ग एसिडिक है कि वीक एसिडिक है कि स्ट्रॉन्ग बेसिक है कि वीक बेसिक है। बेसिक को हम एल्कलाइन भी बोलते हैं। तो इन सबको हम पता लगा रहे थे अपनी पीएच वैल्यू की हेल्प से। ठीक है फ्रेंड, अब इसकी फुल फॉर्म हमारी होती है पावर ऑफ हाइड्रोजन या पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, ये हम पहले ही जानते हैं। अब इसका मतलब क्या हो रहा है कि हाइड्रोजन की पावर, हाइड्रोजन की ताकत, ये हमारी सिंपल इसकी डेफिनेशन है। और पीएच वैल्यू हम हाइड्रोजन की हेल्प से ही पता लगाते हैं। अब इसको दिया था हमें सोरेनसन ने, ये एक दानिश केमिस्ट थे, ये हमारे कौन थे? दानिश केमिस्ट थे, और इन्होंने इसको दिया था, इसलिए हम इसको sorensen's ph scale भी बोलते हैं। बहुत लोगों को ये नहीं पता होगा, तो इसे अगर इस नाम से हमारे एग्जाम में पूछा जाता है सोरेनसन ph scale, तब भी आपको ये वाला ही pH scale हमारा बनाना है। अब इन्हों के, इनके अनुसार क्या था कि जो हमारी पी थी, पी से इनका मीन था पोटेंस, और ये हमारा एक दानिश वर्ड है और इसका मतलब होता है पावर, और एच फॉर होता है हाइड्रोजन। अब हाइड्रोजन होता है और मेन हमारा काम हाइड्रोजन का होता है, इसलिए इसमें जो हमारा हाइड्रोजन है वो कैपिटल लेटर में लिखा जाता है। आपने देखा होगा जो हमारा पीएच होता है वो हमारा पी हमारा छोटा होता है और एच हमारा क्या होता है बड़ा, यानी कि पावर ऑफ हाइड्रोजन। अब यहाँ पे जो हमारा एसिडिक और बेसिसिटी, इस चीज़ों को बताता है ये हमारा सॉल्यूशन। ऐसा क्यों होता है एक्चुअल में? तो अगर हम एक बीच रिकॉल करें तो हमारे एसिड कौन से सबस्टांस होते हैं? अगर हम आरहेनियस कंसेप्ट के अनुसार देखें तो जो हमारे डिसोसिएशन के बाद एच पॉजिटिव आयन देते हैं, और बेसिक क्या होते हैं उनके अनुसार जो हमारे डिसोसिएशन के बाद क्या देते हैं ओ एच नाइन, यानी कि ओ और एच। तो ठीक है फ्रेंड, ये था। तो हम यहाँ पे देखें कि एसिडिटी हमारी हाइड्रोजन पे डिपेंड है और बेसिसिटी भी हमारी किस पे डिपेंड है, यहाँ पे भी हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन पे। अगर हमारे दूसरे थ्योरी थी एक, उसके अनुसार भी देखें तो वहां पे एच पॉजिटिव एक प्रोटॉन होते हैं और एक एच पॉजिटिव डोनर होते हैं। जो हमारे एसिड होते हैं वो हमारे होते हैं डोनर, और जो एच बेस होते हैं वो हमारे होते हैं असेप्टर। तो ये हमारे इस तरह से होते हैं। तो मेन रोल हमारा जो है वो क्या है, हाइड्रोजन है। तो हाइड्रोजन के बेस पे हम किसी भी सॉल्यूशन को एसिडिक और बेसिक इन कैटेगरी में रखते हैं, इसलिए जो हमारा पीएच है यहाँ पे भी हमारी होती है पावर ऑफ हाइड्रोजन, इसीलिए यहाँ हमारा हाइड्रोजन यूज होता है। आप लोगों ने शायद कभी सोचा हो कि हाइड्रोजन ही क्यों लिया, और भी तो हम ले सकते थे ना। तो यही सब होता है। और सॉल्यूशन का अगर टेम्परेचर चेंज हो, कुछ भी हो, तो हमारे हम कहते हैं कि हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन चेंज हो रही है, और जितनी ज़्यादा हाइड्रोजन आयन होगा उतना वो क्या होगा, एसिडिक होगा, और जितनी कम होगी, जितना हमारा OH ज़्यादा होगा वो हमारा क्या होगा, बेसिक होगा। तो सारा कुछ हमारा डिपेंड होता है H और OH पे। तो हम इसी के ऊपर जो हमारा स्केल है उसको हम समझ रहे हैं अपना pH scale. अब pH scale हमारे सोरेनसन के अकॉर्डिंग क्या था कि it is defined as a negative logarithm of a hydrogen ion concentration, मतलब हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन की नेगेटिव लॉगरिथम। अगर हम इसको ऐसे लिखें तो हमारा ये बनता है pH is equal to log one upon H positive. तो ये हमारा सिंपल फॉर्मूला होता है। अब इसमें अगर हम वैल्यू निकालते हैं तो बहुत ही ज़्यादा लेंथी वगैरह आती हैं, इसलिए यहाँ पे हमारा जो स्केल दिया गया था वो हमारा कुछ इस तरह दिया है इनके द्वारा कि जिसमें हमारी सिंपल वैल्यू थी वन टू थ्री फोर से लेके फोर्टीन तक थी, सिंपल वैल्यू थी। अब हम समझ लेते हैं आगे क्या है कि the concentration of hydrogen ion is measure of its acidity और basicity of aqueous solution at a specific temperature, sorry यहाँ पे, या फिर स्पेसिफिक सॉल्यूशन। तो यही मैंने अभी आपको बताया कि हमारे हाइड्रोजन जो और ये है, इन्हीं चीज़ों पे हमारी डिपेंड होती है एसिडिटी और बेसिसिटी, इसलिए हमारी पीएच जो वैल्यू है उसमें हम हाइड्रोजन को लेते हैं। वही यहाँ पे बताया कि हाइड्रोजन आयन की मेजर करके हम पता लगाते हैं। अब एसिडिक सॉल्यूशन होते हैं उसमें हमारी हाई वैल्यू होगी हाइड्रोजन आयन की, और जो बेसिक होंगे उसमें हमारी OH आयन की हाई वेलोसिटी वैल्यू होती है। अब pH scale हमारा होता है, ये हमारी एसिडिटी और बेसिसिटी को मेजर करने में हेल्प करता है किसी भी सॉल्यूशन की, ये मैंने आपको बता दिया। ये हमारा स्केल है। अब स्केल आप देखेंगे गौर से तो हम ऐसे भी इसको रख लेते हैं, तब भी आप देख लीजिए, ऐसे हम सिंपल देख लेते हैं। तो जीरो से लेके सेवन, सेवन से थोड़ा कम हमारी जो भी वैल्यू आती है वो हमारी कहलाती है एसिडिक, और सेवन से ऊपर की जो भी फोर्टीन तक वैल्यू वो हमारी कहलाती है बेसिक, और करेक्ट अगर सेवन हमारी वैल्यू निकल के आती है तब वो होगी हमारी न्यूट्रल, जो हमारा क्या होता है वाटर होता है एच टू ओ। यही तो हमारा होता है। हम लोगों ने क्या देखा है, हमारी जो एच टू ओ है वाटर, इसकी हमारी वैल्यू होती है एच, और अगर हम वाटर को ही डिसोसिएट करें तब ये हमारा बनता है H positive plus O H negative में। अब एच पॉजिटिव जितने ज़्यादा कोई कंपाउंड एसिडिक उतना, और ओ एच नेगेटिव जितने ज़्यादा कोई कंपाउंड बेसिक उतना। तो यहाँ पे हमारा टोटल डिपेंड किस पे है, हाइड्रोजन पे है। तो हमारे ये इस तरह से हमारा पूरा का पूरा है। ऐसा आपको बहुत ही ज़्यादा ईजी है, आपको याद करने की भी ज़्यादा वो नहीं है। अब इसमें हमारी जीरो से फोर्टीन तक रेंज है, जीरो से सेवन तक, सेवन से कुछ कम, और यहाँ सेवन से कुछ ज़्यादा। और इसी पे बेस पे हम स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड इनको भी डिफाइन करते हैं कैसे। अब अगर जीरो से स्टार्ट होता तो हमारी जो जीरो सबसे लोएस्ट वैल्यू है वो हमारी होगी एसिडिक है, तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिडिक। फिर वन टू भी हमारे स्ट्रॉन्ग होंगे, फिर मीडियम एसिडिक हो गया, फिर मीडियम, फिर जहाँ वीक एसिडिक होने लगेगा, यहाँ वीक एसिडिक, और जो सात से थोड़ी कम यानी कि छः साढ़े छः वैल्यू आएगी वो हमारी बीस वीक एसिड के लिए आती है, मतलब जो हमारे कमजोर एसिडिक होते हैं। यही हमारा बेसिक में होता है कि हमारी आठ नौ दस ये हमारे वीक बेस है, क्योंकि यहाँ पे हमारे ये खत्म होने वाले एसिड में एंटर करने वाली है। और जो फोर्टीन वैल्यू है वो हमारी होगी स्ट्रॉन्ग बेसिक, यानी कि जिस भी हमारे सॉल्यूशन का जो बेस है वो फोर्टीन निकल के आती है वो हमारी क्या होगी, स्ट्रॉन्ग होगी। अब हमारा ये सिंपल इसका पीएच हो गया, कैसे करते हैं, कैसे कैलकुलेट, ये सब हो गया। अब हमारा आएगा ph determination वाला दूसरा टॉपिक। तो इसमें हमारे तीन तरीके हैं पीएच। वैसे हमारे दो सिलेबस में है, electrometric method और कैलोरीमेट्रिक। ये पीएच पेपर हमारा बहुत ही ज़्यादा जनरल यूज़ है, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको नोट किया है। हमारे रीजन आपको पता ही है, जीरो से बिलो सेवन तक एसिडिक, सेवन न्यूट्रल और अबव सेवन से फोर्टीन तक बेसिक होता है हमारा। अब ये तीन हमारे तरीके हैं। पहला हम देख लेते हैं पीएच पेपर। ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और हमारी लैब में मोस्टली ये यूज़ किया जाता है। इसमें करना क्या है, सिंपल मैं आपको ऐसे ही बता देता हूँ। एक हमारा होता है स्टैंडर्ड पीएच पेपर। जैसे ये हम समझिए कि ये हमारा यहाँ से लेके एक पीएच पेपर है और इसमें अलग-अलग यहाँ 14 ब्लॉक्स बन रहे हैं। इस तरह से हमारे पूरे 14 ब्लॉक्स बन रहे होंगे और हर किसी पे अलग-अलग हमारा कलर होगा और एक तरफ हमारी लिखी होगी वैल्यू वन टू थ्री से लेके 14 तक हमारी वैल्यू निकली होगी। अब हमारा जो टेस्ट इसके अंदर हमारे होते हैं प्लेन एक मतलब सिंपल कलर होता है, हल्का सा स्किन कलर जैसा, उसको हम क्या करेंगे सॉल्यूशन में डिप करेंगे। जैसे ये हमारा है कोई सॉल्यूशन, तो वो हम पीएच पेपर क्या करेंगे सॉल्यूशन में हम क्या करेंगे डिप कर देंगे। डिप करने के बाद यहाँ पे जो होगा हमारा कलर चेंज हो जाएगा। जो भी कलर आएगा उस कलर को हम क्या करते हैं यहाँ पे मिलाने लग जाएंगे और जिस भी कलर के साथ वो मैच कर जाएगा, जैसे फोर पे मैच कर गया तो हमारी जो पीएच वैल्यू होगी सॉल्यूशन की वो हमारी होगी फोर, अगर फाइव पे मैच कर गया तो फाइव होगी, फोर्टीन पे मैच करा तो फोर्टीन होगी। इस तरह से हम क्या करते हैं किसी भी सॉल्यूशन की पीएच को बहुत ही सिंपल तरीके से पता लगा सकते हैं अपने पीएच पेपर की हेल्प से। दूसरा हमारा है थोड़ा electrometric method. अब इसमें आप इलेक्ट्रोमेट्रिक वर्ड ही समझ रहे हैं, मतलब कुछ इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड है। तो यहाँ पे हम एक इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं अपैरेटस, उसका नाम होता है pH मीटर। ये मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। पहले समझते हैं कि कंस्ट्रक्शन, तो ये हमारी दो चीज़ों से, मतलब इसमें एक वोल्ट मीटर भी कनेक्ट होता है और इसमें हमारी दो इलेक्ट्रोड होती हैं, एक स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड, ये सब हम एनालिसिस में पढ़ भी चुके हैं, अगर आपको रिकॉल करना हो तो जाके आप वहाँ पे एक बार देख लेना। बाकी स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड हमारा, इसको हम नोन एज पोटेंशियल, मतलब ये पोटेंशियल के लिए यूज करते हैं। और एक हमारा आता है स्पेशल, जिसको प्रोब इलेक्ट्रोड बोलते हैं। इसके अंदर हमारी ग्लास मेम्ब्रेन के अंदर ये हमारा फिल होता है और ये हमारा क्या करता है हाइड्रोजन आयन की माइग्रेशन में हेल्प करता है। हेल्प नहीं मतलब अलाउ करता है कि इसके द्वारा हमारे हाइड्रोजन आयन जो हैं वो क्या कर सकते हैं, अलाउ हो सकते हैं इधर उधर, तभी तो ये हमारे कंसंट्रेशन पता लगाएगा। अब ये हमारा एक रेफरेंस सॉल्यूशन भी करता है जो हमारा होता है डाइल्यूट रहती है, मतलब हम बोल सकते हैं ये वाली हमारी इलेक्ट्रोड होती है रेफरेंस इलेक्ट्रोड। इस, इससे ही हम इसको हम मेजर इलेक्ट्रोड भी बोलेंगे क्योंकि हम इसी के कंपेयर करके अपना पता लगा रहे हैं। अब इसकी हम सिंपल प्रिंसिपल समझ लेते हैं।
इसका हम सिंपल प्रिंसिपल समझ लेते हैं कि एक्चुअल में ये वर्क कैसे करता है। तो उसके लिए हमको करना क्या है कि सिंपल हमने एक सॉल्यूशन लिया, जिस सॉल्यूशन को हमको पता लगाना है, फिर हमने यहाँ पे एक स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड डाल देंगे, फिर हम यहाँ पे डाल देंगे अपनी रेफरेंस इलेक्ट्रोड, और एक हम यहाँ पे डाल देते हैं थर्मो कंजक्शन। ये हमारा क्या करता है, टेम्परेचर को मेंटेन करता है, क्योंकि हम ये जानते हैं कि जो हमारा टेम्परेचर होता है वो भी हमारी पीएच वैल्यू को चेंज करता है, अल्टर करता है। अगर टेम्परेचर ज़्यादा कम होगा तो हमारी पीएच वैल्यू भी चेंज होगी। तो उसी के अनुसार हम यहाँ पे ये तीन डाल देते हैं। मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। ये हमारा क्या है, सॉल्यूशन है। इसमें हमने ये इलेक्ट्रोड अपनी डाल रखी है, ये स्टैंडर्ड है, ये रेफरेंस है, और ये हमारी टेस्ट सॉल्यूशन पूरा का पूरा। और यहाँ हमने डाल रखा है अपना थर्मो कंपेंसेटर। ये हमारा इसलिए क्योंकि इसका जो टेम्परेचर है वो कांस्टेंट रहे। फिर हमारा यहाँ रीडर है और इसी के अकॉर्डिंग यहाँ हमारा पीएच इंडिकेटर है, जिससे हम पीएच इंडिकेट करेंगे। अब हो क्या रहा है कि सिंपली हमको करना क्या है कि दोनों इलेक्ट्रोड जो हमने ली, सबसे पहले हमने फिल्ड कर दी अपने टेस्ट सॉल्यूशन में स्टैंडर्ड वाली और रेफरेंस वाली। उसके बाद क्या करते हैं हम, जो हमारा पीएच का ये सॉल्यूशन है, ये इसका जो पीएच होगा और हमारे जो रेफरेंस है यानी कि इसमें जो एचसीएल वगैरह पड़ा हुआ है उसका जो पीएच है वो कुछ ना कुछ चेंज होंगे। अब इसका हमको पता है, इसका हमको नहीं पता है। यही तो होता है जो स्टैंडर्ड होते हैं, जो हमने इसमें डाली है इलेक्ट्रॉड, इसका जो पीएच है वो हमको पता है, लेकिन जो टेस्ट सॉल्यूशन है जहाँ पे उनका हमको पीएच नहीं पता है। तो हमको पीएच सॉल्यूशन पता करना है, तो हम इसको इसमें डिप कर देते हैं। उसके बाद क्या होगा, जैसे ही हम इसको चालू करेंगे ये हमारा क्या करेगा, कुछ इलेक्ट्रिक सिग्नल पास करता है। अब इलेक्ट्रिक सिग्नल पास करेगा तो जितना इसके और इसमें डिफरेंस होगा वो हमको उसी के अकॉर्डिंग हमारा यहाँ पे जो पीएच है वो मेजर हो जाएगा और ये इलेक्ट्रिक मीटर में सिग्नल जाएगा और यहीं हमारा क्या हो जाएगा, जहाँ पे पीएच इंडिकेट करने लगेगा कितना है। ठीक है फ्रेंड, ये हमारा सिंपल, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। लैब वगैरह में होगा तो आप कभी इसको ट्राई भी करना, अगर लैब वगैरह लगती हैं तो आपको यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ईजी है। बस आपको दोनों इलेक्ट्रोड आपकी बनी बनाई होती है, उसको आप यहाँ पे फिट फिट करेंगे, उसके बाद यहाँ लगा देंगे। जो भी सॉल्यूशन हमें लेना है वो जिसका हमें पीएच पता करना है वो सॉल्यूशन हम यहाँ फिल कर देते हैं। ये हम पुट करेंगे, चालू कर देंगे। ये हमारा थर्मो कंपेंसेटर, ये मैंने यहाँ लिख रखा है, प्रिवेंट करने के लिए टेम्परेचर हमारा चेंज ना हो और टेम्परेचर हमारा कुछ एरर ना लेके आए पीएच वैल्यू में, इसलिए हम यहाँ पे थर्मो कंपेंसेटर डाल देते हैं। फाइनल हमें जो पीएच के इंडिकेटर है वो यहाँ पे हमको दिख जाता है कितना इसका पीएच है। और फिर पीएच के अकॉर्डिंग अगर पीएच जीरो से सात है तो वो एसिडिक होगा, सात से ऊपर है तो बेसिक होगा, सात है तो वो क्या होगा, न्यूट्रल होगा। अगर यहाँ हम पानी लेते हैं तो हमारा जहाँ पीएच आएगा वो कितना आता, सेवन आता। तो इसी के बेस पे हम सिंपली पता कर सकते हैं। अगर आपको अभी भी इसमें कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके हमको बोल सकते हैं। अब हमारा लास्ट यहाँ पे कैलोरीमेट्रिक मेथड है, ये भी सेम हमारा पीएच मेथड की तरह है। इसमें हमको सिंपल करना क्या है, जो हमने उसमें किया था, एक कैलोरीमेट्रिक पेपर लेंगे, उसको हम क्या करेंगे, डिप कर देंगे अपना सैंपल सॉल्यूशन में, जिसको हम हमको पीएच पता करनी है। उसके बाद क्या करते हैं, जो भी हमारा कलर ऑब्टेंड होगा उसको हम क्या करेंगे, जो हमारी स्टैंडर्ड टेबल होगी कैलोरीमेट्रिक की, जैसी हमारी पीएच की टेबल थी ना, सेम हमारी उसी तरह हमारी कैलोरीमेट्रिक इसकी भी टेबल होगी। फिर हम उसी को बेस पे यहाँ पे ये हमारी इस तरह से हमारी उसकी भी टेबल होगी colorimetric पेपर की। फिर यहाँ पे हम colorimetric पेपर जो हमें जो, जो हमने यहाँ पे पुट किया है अपना सॉल्यूशन में वो निकालेंगे, उसका कलर होगा उसको हम यहाँ पे मिला लेंगे और उसी के अकॉर्डिंग हमारा जो नंबर होगा पीएच नंबर वो हमें ऑब्टेंड हो जाएगा। और उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे डिसाइड करते हैं कि कोई एसिडिक है कि कोई बेसिक है कि कोई न्यूट्रल है। ये हमारा सिंपल है colorimetric method. तो I hope आप लोगों को ये पूरी वीडियो आज की समझ आ गई होगी। अब नेक्स्ट वीडियो में हम अपने आगे के टॉपिक Cover करेंगे, buffer and isotonic solution, buffer and isotonic solution इनको Cover करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिए और आपको नोट्स चाहिए हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नोट्स मिल जाएंगे। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.